नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनियर प्रभात कुमार सी नीरला कंस्ट्रिक्शन चानल के एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों आपको पता है कि मैं घर बनाने से संबंदित हर तरह का जाने कारे आपको देना चाहता हूं तो आज की इस वीडियो में आपको एक सुंदर खिर्की में लगे हुए एस्टेलनेस स्टील का ग्रिल के बारे में बताना चाहता हूं जरता लोगों कि आप आज कल आप देखते होंगे कि एस्टेलनेस स्टील का ग्रिल लगवाना भी सुरू कर दिये हैं तो आपके मन में भी उत apenas होता होगा कि कैसे इसे लगाया जाता है क्या रेट में बनाया जाता है तो पूरी जन्कारी में आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो देख लेजे यहाँ पर एक Estillless Steel का रेलिंग का उपयोग किया गया है और यह आप देख पारें जो इसका फ्रेम लगाया गया है वो भी Estillless Steel का पाइप कहीं है यह चप्टा वाला पाइप है आप देख सकते हैं और चारो तरफ से इसे चप्टा वाला पाइप से इसका फ्रेम बनाया गया है और इसमें कुछ डिजाइन भी लगाया गया जो की गोलनुमा पाइप का है यह देखिए यह जो पाइप है यह भी गोलाकार पाइप है और इसे weld करके बनाया गया है, आप देख लिजे, मैं आपको इसका full look भी दिखा लूँगा, आप देखते जाएगे, यह जो आप joint देख पा रहे हैं, यह stainless steel को weld करके ही इसे बनाया गया है, और बीच में एक चप्टा pipe है, और side में आप देखेंगे, तो गोलनुमा pipe का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है, और last में आप देखेंगे, तो उसे बंद करने के लिए आपका pipe न देखे, उसके लिए आप देखेंगे, तो चुनोटी टाप का कोई आपका जो तल्ली होता है, उसका उपयोग किया गया है, अंदर से मैं आपको दिखा दूँ घर के अंदर से आपको इस टाइप का भीव देखने को मिलेगा इस खिरकी में, हाला कि बात किया जाए मेस, जो कि पहले हम लोग लोहे वाला खिरकी लगाते थे, तो उतना डिजाइन इसमें आपको नहीं मिल पाता है, क्योंकि उसे आप जो भी डिजाइन का बोलते थे, वो लोग मोर के ब मिल याता है, और बात के जाए मजबूती का, तो जो हमारा लोहे वाला खिरकी होता था, उससे इसका मजबूती थोरा कम आता है, क्योंकि एक होकले पाइप के द्वारा बनाया जाता है, और जो इसका वेल्ड वाला पाइंट होता है, वो भी उतना अच्छे से नहीं जूर पाता है, जितने अच्छा से आप गिरिल का वेल्डिंग को देख पाते थे मजबूती में, तो देखिए कुछ इस टाइप से इसका लुक है, इस खिरकी का, पात किया जाए रेट का, तो स्क्वाइर फीट के हिसाब से बनाया जाता है, तीन सो रुपे परती स्क्वाइर फ खर्चा आ सकता है, उमीद है आपको इस स्टेलेस स्टील के खिरकी के बारे में जानकर काफी अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजिए, और चैनल को सब्सक्राइब आवस कर लिजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार